नमस्कार दोस्तों, competition community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में भारत की अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रश्नों के संग्रह के साथ मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो में हम भारत की अर्थव्यवस्था या इंडियन इकोनॉमी से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कस करेंगे और वह टॉपिक है राजकोषीय नीति या फिस्कल पॉलिसी। मैंने इसे महत्वपूर्ण टॉपिक इसलिए कहा क्योंकि जब भी हम, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न पत्र हो या मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्र हो, जब उसका हम एनालिसिस करते हैं, विश्लेषण करने पर हमें प्राप्त होता है कि सबसे ज़्यादा अगर इकोनॉमी से किसी संबंधित किसी टॉपिक से अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो वह राजकोषीय नीति होता है। तो चलिए इस वीडियो पर हम क्वेश्चन को सॉल्व करने से पूर्व कुछ प्राथमिक जानकारी देख लेते हैं। राजकोषीय नीति होती क्या है? राजकोषीय नीति अगर आप शाब्दिक अर्थ पर ही जाए तो आपको इसकी व्याख्या समझ में आ जाएगी। राजकोषीय नीति में राज इंगित करता है सरकार को, कोष इंगित करता है आय एवं व्यय को, और नीति इंगित करता है नियोजन को। तो आप इसे एक सीधे और सरल तौर पर कह सकते हैं कि सरकार की आय एवं व्यय से संबंधित नीति को ही हम राजकोषीय नीति कहते हैं। सरकार इस नीति का निर्माण क्यों करती है? क्योंकि इस नीति के माध्यम से ही सरकार अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन करेगी। सरकार को भारत के संविधान ने कुछ उत्तरदायित्व सौंपे हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है समाज कल्याण करना, और इन उत्तरदायित्व का निर्वहन करने के लिए सरकार इन नीतियों का प्रत्यक्ष इस्तेमाल करती है। राजकोषीय नीति जब हम पढ़ रहे होते हैं तब मुख्य रूप से हम बजट का विश्लेषण देख रहे होते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं कि जब राजकोषीय नीति या बजट हम पढ़ें तो उसके लिए हमें कुछ घटकों की जानकारी होनी चाहिए। जैसे कि जब भी बजट हम पढ़ रहे होते हैं तो बजट को दो प्रकार के खातों में विभाजित होता हुआ देखते हैं। एक होता है राजस्व खाता अर्थात रेवेन्यू अकाउंट, और एक होता है पूंजीगत खाता या फिर आप इसे इंग्लिश में कह दें कैपिटल अकाउंट। इन दोनों ही खातों पर आपको पृथक तौर से प्राप्तियां और व्यय दिखेंगे। राजस्व खाते में भी कुछ प्राप्तियां दिखेंगी और व्यय दिखेंगे। ठीक उसी प्रकार पूंजीगत खाते में भी कुछ प्राप्तियां और कुछ व्यय आपको देखने को मिलेंगे। राजस्व प्राप्तियां और पूंजीगत प्राप्तियों में अंतर यह होता है कि राजस्व खाते की प्राप्तियों वाले भाग पे हम सरकार के उन प्राप्तियों को यहाँ पर उल्लेखित करते हैं जो सरकार के ऊपर देयता का सृजन नहीं करते, अर्थात लायबिलिटी क्रिएट नहीं करते। और साथ ही ऐसी प्राप्तियां होती हैं जो परिसंपत्तियों की बिकवाली से प्राप्त नहीं की जाती है। उदाहरण के तौर पर हम इस राजस्व प्राप्ति में कर और गैर कर जैसे दो वर्ग देखते हैं।
कर सरकार को दिया गया ऐसा अनिवार्य योगदान है लोगों के द्वारा जो करदाताओं की श्रेणी में आते होंगे। जब आप करों को देखें तो आप कर से प्राप्त जो राशि है सरकार को, उसे आप देखकर समझ सकते हैं कि इस राशि को सरकार लौटाने के लिए बाध्य नहीं है। लौटाने के लिए बाध्य नहीं है अर्थात यह प्राप्ति सरकार के ऊपर देयता का सृजन नहीं कर रही है और ना ही इस कर को प्राप्त करने के लिए सरकार ने किसी संपत्ति को बेचा होगा। लेकिन जब हम पूंजीगत प्राप्ति पर जाते हैं तो यहाँ पर ऐसी प्राप्तियाँ सम्मिलित होती हैं जो सरकार पर लायबिलिटी क्रिएट करती है या फिर किसी परिसंपत्ति या एसेट को बेचकर प्राप्त किया जाता है। उदाहरण के तौर पर सरकार के द्वारा उधार पर अर्जित आय एक ऐसी आय होती है जो सरकार पर देयता का सृजन करती है, अर्थात इस राशि को लौटाने के लिए सरकार बाध्यकारी होगी। तो ये हो गए दो प्रकार की प्राप्तियों का वर्गीकरण। एक प्राप्ति ऐसी जिस पे सरकार पर देयता का सृजन ना होता है और एक ऐसी प्राप्ति जहां पर सरकार के ऊपर देयता का सृजन होता है। ठीक उसी प्रकार अब दो व्यय भी आपको दिख रहे हैं, राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय। राजस्व व्यय पर सरकार के ऐसे व्यय सम्मिलित होंगे जिससे सामान्य तौर पर किसी प्रकार की परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं होता है। परिसंपत्ति कहने का अर्थ यह है कि ऐसा व्यय जिससे सरकार पुनः कोई लाभ अर्जित करने की संभावना नहीं देख रही होती है। लेकिन अगर आप पूंजीगत व्यय पर जाएं तो ऐसे व्यय जो सरकार परिसंपत्तियों के निर्माण पर प्रयोग करती है उन खर्चों को हम पूंजीगत व्यय पर सम्मिलित करते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखें तो सरकार के द्वारा सड़कों का निर्माण करना या उधार देना, ये ऐसे व्यय होंगे जिससे सरकार पुनः कुछ लाभ अर्जित कर पाएगी, वह पूंजीगत व्यय का हिस्सा बनेंगे। लेकिन जब राजस्व व्यय पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको ब्याज भुगतान या सब्सिडी की राशि आपको देखने को मिलेगी। ये ऐसी राशि है जिसे सामान्य तौर पर सरकार परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं करती। तो इस प्रकार से राजस्व खाता और पूंजी खाते पर अलग-अलग दर्शाई गई प्राप्तियों और व्यय का वर्गीकरण होता है। तो चलिए इस जानकारी के बाद अब हम प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से किसको भारत सरकार ने पूंजी बजट में शामिल किया जाता है? पहला यहाँ पर अगर आप घटक देखें तो सड़कों, इमारतों, मशीनरी आदि जैसी परिसंपत्तियों के अधिग्रहण पर व्यय, विदेशी सरकार से प्राप्त ऋण, और तीसरा है राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों का अनुदत्त या ऋण और अग्रिम। देखिए, पूंजीगत खातों पर जब यहाँ पर आप नज़र डालें तो दो प्रकार के आपको कंपोनेंट दिख रहे हैं, रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर। यहाँ पर ऐसी प्राप्तियाँ होंगी जो सरकार पर लायबिलिटी क्रिएट करे, जैसा मैंने कहा उधार। उधार जैसे कुछ यहाँ पर कंपोनेंट दिख रहे हैं क्या? तो कंपोनेंट हमें अगर आप देखें तो दूसरा जो कथन है विदेशी सरकारों से प्राप्त ऋण, और वह आपके इस वाले भाग पर आएगा। इस वाले भाग पर अगर आता है तो वह पूंजीगत बजट का हिस्सा बन जाता है। तो दूसरा कथन जो होगा वह सही है।
जब हम आते हैं व्यय पर, तो व्यय पर हमने ऐसा कहा कि सरकार के ऐसे खर्चे होंगे जिससे सरकार दोबारा कोई लाभ अर्जित करने की संभावना देख रही हो। और अगर हम पहले कथन पर जाएं तो सड़कों, इमारतों, मशीनरी आदि जैसी परिसंपत्तियों के अधिग्रहण पर व्यय। परिसंपत्ति अगर आपने कह दिया तो इसका सीधे मतलब है कि आप इसमें लाभ लेकर आएंगे। देखिए, इकोनॉमी के टर्म पर लायबिलिटी और एसेट ऐसे दो शब्दों पर आप अपनी समझ बनाए रखें। लायबिलिटी बहुत ही हम आसान भाषा में अगर इसे समझें तो लायबिलिटी शब्द जहां पर भी आए आप यह जान लें कि ये ऐसे खर्च होंगे या ऐसी इनकम होगी जो आपके जेब से पुनः पैसा निकाले। जैसे उधार में लिया गया पैसा लायबिलिटी है, ये आपके जेब से पैसे निकालेंगे ब्याज के रूप में। परिसंपत्तियों का नाम अगर आप देखें तो वहां पर आप समझ लें कि ऐसे खर्चे जो आपके जेब में पैसे लाकर डाले। जैसे सड़कों के निर्माण के हो जाने के कारण जब परिवहन बहुत ही सुचारू रूप से संचालित होगा तब देश की अर्थव्यवस्था काफ़ी बृहद तौर पर वृद्धि में देखी जाएगी और उसके द्वारा लोगों के पास में आय होगी, क्योंकि रोजगार का सृजन हुआ है और लोगों की आय सरकार की आय में परिलक्षित होते हुए देखने को मिलेगा। तो ठीक उसी प्रकार से अगर आप कथन एक पर जाएं तो वह भी पूंजीगत खाते के हिस्से पर देखने को मिलेगा। तीसरा कथन आप देखें, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों का अनुदत्त ऋण और अग्रिम। जब सरकार उधार देती है तो इसके बदले भी सरकार को कुछ प्राप्त होता है, ब्याज, अर्थात ये भी एक प्रकार की परिसंपत्ति की श्रेणी में देखा जा सकता है। तो जब आप ऋण वाले क्षेत्र को देखें तो यह भी इसी के भाग में आएगा। तो अगर हम सही उत्तर का चयन करें तो चूंकि ये तीनों ही कथन पूंजीगत बजट के हिस्से बनते हैं तो वो हमें सही ऑप्शन पर देखने को मिलता है, ऑप्शन डी एक, दो और तीन तीनों ही। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, निम्नांकित में कौन केंद्र सरकार के राजस्व प्राप्ति के स्रोत हैं? राजस्व प्राप्ति अर्थात राजस्व खाते वाले भाग की बात हो रही है और प्राप्ति पर पूछा गया है। और प्राप्ति के बारे में हमें जो जानकारी प्राप्त है वो यह है कि ऐसी प्राप्ति जो सरकार पर देयता का सृजन ना करे या परिसंपत्तियों की बिकवाली से प्राप्त ना की जाए। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हमें दिखता है निगम कर। अब चूंकि मैंने यहाँ पर करों को राजस्व प्राप्ति पर देखा है, क्योंकि इन दोनों ही क्राइटेरिया को वो फुलफिल करता है, तो निगम कर इसका एक उदाहरण बनता है। निगम कर और सभी प्रकार के कर सरकार के राजस्व प्राप्ति के हिस्से बनेंगे। चलिए अब हम आते हैं दूसरे कंपोनेंट पर, और दूसरा कंपोनेंट कहता है सार्वजनिक प्रतिष्ठानों से प्राप्त लाभ। देखिए, जब आप गैर कर राजस्व पर पहुंचते हैं और इन दोनों क्राइटेरिया को फुलफिल करते हुए कुछ एग्जाम्पल अगर आप देखें तो गैर कर राजस्व में सबसे पहले तो आप देख लें कि ब्याज प्राप्त, सरकार ने कभी उधार दिया था तो उसके बदले में सरकार को जो ब्याज पर राशि प्राप्त होगी, यह राशि सरकार के ऊपर ना तो लायबिलिटी है, अर्थात इसको लौटाने के लिए बाध्य भी नहीं है, और ना तो किसी संपत्ति को बेचा गया है। फिर उसके बाद एक महत्वपूर्ण हिस्सा बनता है, वह बनता है लाभांश या डिविडेंड।
लाभांश का अर्थ क्या? कोई ऐसी सार्वजनिक प्रतिष्ठानें होंगी, अर्थात सार्वजनिक उपक्रम होंगे, पब्लिक सेक्टर यूनिट होगा, जिसमें सरकार के कुछ शेयर होंगे। तो जितना ज़्यादा शेयर होगा, जब वह कंपनी प्रॉफिट करेगी तो उतना ही शेयर का अंश का प्रॉफिट भी सरकार को प्राप्त होगा, अर्थात लाभ का अंश शेयर के अनुपात पर सरकार को प्राप्त होगा। तो अगर आप देखें तो ये भी संपत्ति को बेचकर प्राप्त नहीं किया गया है, ये लाभ है जो सरकार को अर्जित हुई है और ना तो सरकार इसको लौटाने के लिए बाध्य है। तो दूसरा कंपोनेंट भी राजस्व प्राप्ति का हिस्सा बनता है, अर्थात हमें पहला और दूसरा कंपोनेंट राजस्व प्राप्ति का हिस्सा बनता हुआ दिखता है। अब हम आते हैं तीसरे कंपोनेंट पर, राष्ट्रीय बचत पत्रों का विक्रय। जब ऐसा शब्द आप देखें विक्रय या फिर कुछ बेचा जा रहा है, तो आप ये समझिए कि जब राजपत्र बेचे जा रहे हैं, सिक्योरिटीज़ बेचे जाएंगे, तो सिक्योरिटीज़ बेचे जाने का अर्थ यह है कि सिक्योरिटीज़ देकर कुछ राशि ली जाए। ये एक प्रकार का उधार ही है। उधार जब भी लिया जाएगा तो किसी प्रकार की सिक्योरिटी दी जाएगी। हाँ, उसे इकोनॉमिक टर्म पर कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं, लेकिन बहुत ही आसान भाषा में अगर आप देखें तो सिक्योरिटी देकर पैसे लेने पर ही बात हो रही है, जिसे आप उधार भी कह सकते हैं। और यह राजस्व प्राप्ति का हिस्सा नहीं बनेगा क्योंकि यह पूंजीगत प्राप्ति का एक अंश बन सकता है। अब हम आते हैं विश्व बैंक से प्राप्त ऋण। तो ऋण भी आप देखें तो आपके पूंजीगत प्राप्ति का हिस्सा बनेगा। तो राजस्व प्राप्ति पर अगर इन चारों कंपोनेंट को हमें जज करना हो तो हम देखेंगे कि ये ऊपर के दो घटक, दो कंपोनेंट ही राजस्व प्राप्ति का हिस्सा बनते हैं और इन दो घटकों को राजस्व प्राप्ति का हिस्सा बनाता है ऑप्शन बी, और इसीलिए हमारा सही ऑप्शन हो जाता है बी, एक तथा दो दोनों ही। चलिए इस प्रश्न के बाद अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित कथनों में से भारत सरकार में आयकर के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? भारत में आयकर के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पर चार कथन दिए हैं। यह एक प्रगतिशील कर है, यह एक प्रत्यक्ष कर है, यह राज्य सरकारों द्वारा एकत्रित किया जाता है, यह एक अनुपातिक कर है। तो चलिए इस प्रश्न को सॉल्व करने के पहले करों के प्रकार पर हम नज़र डाल लेते हैं। जब हम कर पढ़ते हैं तो कर को दो हिस्सों में या दो आधारों पर विभाजित किया जाता है, एक प्रत्यक्ष कर और दूसरा हो गया अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर में अंतर यह होता है कि प्रत्यक्ष कर उन करों को कहा जाएगा जहां पर करापात और कराघात बिंदु एक ही होंगे, अर्थात जहां पर कर लगाया जा रहा है उसी पॉइंट पर ही टैक्स का बर्डन भी होगा। अप्रत्यक्ष कर पर आप जब जाएं तो करापात और कराघात अलग-अलग बिंदुओं पर आपको देखने को मिलेगा। अब इसे और अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम उदाहरण लेते हैं आयकर का, इनकम टैक्स।
जब हम आयकर को देखें तो मान लेते हैं कि मेरी आय पर सरकार ने टैक्स मांगा है और उस पॉइंट पर जहां पर टैक्स लगाया जा रहा है वो पॉइंट मैं हूं। जहां पर जिस पॉइंट पर टैक्स लगाया जाए, कर का आरोपण किया जाए, उसे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस कहा जाता है या फिर करापात बिंदु कहा जाता है। अब इस लगे हुए टैक्स पर जो पे करने वाला व्यक्ति है वह भी मैं हूं, अर्थात जो कराघात बिंदु होगी वह भी मैं ही हूं। कराघात आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे, जहां पर कर का आघात हो, टैक्स का बर्डन हो। तो करापात और कराघात दोनों ही बिंदु मैं हो जाता हूं आय कर के परिप्रेक्ष्य में, और आय कर इस प्रकार से प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आता है। इसका नाम प्रत्यक्ष कर क्यों पड़ा? क्योंकि जो स्रोत होंगे, जो इस राशि का स्रोत होगा और सरकार के बीच में कोई भी यहाँ पर चेन आपको देखने को नहीं मिलेगा। अर्थात स्रोत से सरकार जब प्रत्यक्ष वसूली कर ले, उन करों को सरकार प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में रखती है। लेकिन अगर आप अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण देखें तो फॉर एग्जाम्पल जैसे उत्पाद शुल्क, किसी वस्तु के उत्पादन पर सरकार उत्पाद शुल्क मांगेगी, तो वस्तु के उत्पादन पर लगाया गया है उत्पाद शुल्क, अर्थात वह जो पॉइंट है जहां पर टैक्स का इंसिडेंस हुआ है, जहां पर करापात हुआ है, वह उत्पादन करता है। लेकिन उत्पादनकर्ता इस बर्डन को आगे शिफ्ट कर देगा, शिफ्ट कर देगा ये डिस्ट्रीब्यूटर के पास, वो आगे शिफ्ट कर देगा रिटेलर के पास, और अंतिम से जिस पॉइंट से ये पैसे निकलने वाले हैं वो उपभोक्ता होगा, अर्थात कराघात वाला पॉइंट उपभोक्ता पर होगा। तो करापात बिंदु और कराघात बिंदु दोनों ही अलग-अलग जगहों पर देखने को मिलेगा, वह होगा हमारा अप्रत्यक्ष कर। और इसे आप अप्रत्यक्ष नाम क्यों दिए हैं? क्योंकि आप देख रहे होंगे कि जहां पर टैक्स लगाया गया है और जहां से पैसा निकला है, अर्थात स्रोत से सरकार को एक चेन पर जाते हुए दिखेगा, रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर, प्रोड्यूसर और फिर सरकार तक ये पहुंचेगा। तो इस प्रकार से यह अप्रत्यक्ष कर बन जाता है। अब कर, प्रत्यक्ष कर का एक और विशेषता यह है कि प्रत्यक्ष कर का जो भार है इसे आप शिफ्ट नहीं कर सकते। आयकर पर जो बर्डन मेरे ऊपर था उसे मैं ही दूंगा, मेरे बदले कोई और यहाँ पर टैक्स पेमेंट नहीं कर देगा। लेकिन यहाँ पर भार को शिफ्ट किया जा सकता है, हस्तांतरित किया जा सकता है, जैसे उत्पाद शुल्क के उदाहरण पे आपने देखा। ठीक है, इसके बाद अगर और इस पर आप जाएं तो उदाहरण पर जा सकते हैं, जैसे कि आयकर, संपत्ति कर, निगम कर जिसे आप कंपनी कर भी कहते हैं, ये सारे ही प्रत्यक्ष कर के उदाहरण होंगे क्योंकि ये सारे ही इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। और जब आप अप्रत्यक्ष करों पर जाएं तो जैसा मैंने आपको बताया, उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, custom duty, GST, goods and services tax, ये सारे ही अप्रत्यक्ष कर के उदाहरण बनेंगे। बहुत ही आसान तरीके से समझने के लिए आप यहाँ पर भी जा सकते हैं कि धन एवं संपत्ति पर लगाया गया कर वह प्रत्यक्ष कर होता है और वस्तु और सेवाओं पर लगाया गया कर वह अप्रत्यक्ष कर होता है। तो इस आधार पर अगर हम चयन करें तो हमें कथन दो सही मिलता है, यह एक प्रत्यक्ष कर है। अब हम आते हैं पहले कथन पर, यह एक प्रगतिशील कर है। प्रगतिशील कर कहने का अर्थात यह है, कर का भार और आय पर कुछ संबंध पर स्थापित यह प्रगतिशील है, जैसे कि उच्च आय वाले पर जिसकी आय अधिक होगी, आय अगर अधिक है तो कर का भार भी ज़्यादा लगाया जाएगा और आय कम होगी तो कर का भार भी कम होगा। यह प्रगतिशील कर इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप इस तरीके के कर के इस्तेमाल से, इस विधि के इस्तेमाल से जो अंतर होता है उच्च आय वर्ग और निम्न आय वर्ग, उन अंतर को कम करेंगे, विषमताओं को कम करेंगे। ये आर्थिक विषमता कम होते होते ही सामाजिक विषमताओं में भी कमी देखी जाती है। इसलिए ये अगर आप देखें तो किसी भी समाज कल्याणकारी राष्ट्र के लिए एक प्रगतिशील कर के तौर पर देखा जाता है, क्योंकि विषमताओं को कम करने वाली विधि के तौर पर लगाया जाएगा। तो इस प्रकार से यह प्रत्यक्ष कर क्या ऐसा होता है, और अगर होता है तो यह कथन भी सही हो जाएगा। चलो हम देखते हैं, जब हम देखते हैं कि शून्य से ढाई लाख तक के व्यक्ति पर कितना कर लगता है तो उस पर कोई कर नहीं लगता, वह होता है नील। लेकिन जब आप ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे तब यह आय के साथ साथ में पाँच प्रतिशत, फिर बीस प्रतिशत और फिर उसके बाद एक करोड़ से ऊपर की राशि पर आपको तीस प्रतिशत के साथ साथ में पंद्रह परसेंट सरचार्ज भी लगता हुआ दिखेगा। अर्थात आय के बढ़ जाने से यहाँ पर कर का भार या कर की दर भी बढ़ रही है। इस प्रकार से आय कर जो होता है एक प्रगतिशील कर भी कहलाता है और हमारा कथन पहला भी यहाँ पर सही हो जाता है। तीसरा कथन अगर हम देखें, यह राज्य सरकारों द्वारा एकत्रित किया जाता है, तो यह गलत है। आय कर हमेशा केंद्र सरकार द्वारा ही एकत्रित किया जाएगा। यह एक अनुपातिक कर है, तो नहीं, यह अनुपातिक कर नहीं है, यह प्रगतिशील कर है। अनुपातिक कर कहने का अर्थ यह है कि कर की दर समान रह जाएगी, आय चाहे कुछ भी हो जाए। हाँ, आप ये जरूर कह सकते हैं कि जब एक करोड़ से ऊपर की आप यहाँ पर कर की दर पर देखें तो आपको कर की दर पर इजाफा होता हुआ नहीं दिखेगा। अर्थात एक करोड़ के ऊपर की राशि पर तीस प्रतिशत का टैक्स और पंद्रह परसेंट का सरचार्ज, उसके बाद आपको कर की दर बढ़ते हुए नहीं दिखेगी। लेकिन दर नहीं बढ़ रही है, लेकिन मौद्रिक मूल्य अगर आप देखें तो वह आपको बढ़ता हुआ ही दिखेगा। तो इस प्रकार से यह कथन भी गलत ही हो जाता है और हमें सही कथन के रूप पर दो कथन मिलते हैं, कथन एक और कथन दो, और सही ऑप्शन का चयन करें तो वह मिल जाता है ऑप्शन बी। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित करों पर विचार कीजिए। चार यहाँ पर कर दिए गए हैं, कंपनी कर, निगम कर, सीमा शुल्क, संपत्ति शुल्क और उत्पाद शुल्क। इनमें से कौन से अप्रत्यक्ष कर हैं? अप्रत्यक्ष कर के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऐसे कर होंगे जो करापात और कराघात बिंदु जहाँ पर अलग-अलग होंगे। तो उदाहरण के तौर पर भी मैंने बताया था, और ऐसे कर हमें दिखते हैं सीमा शुल्क और चौथा उत्पाद शुल्क। इसे पहचानने का एक और तरीका मैंने बताया था कि धन एवं संपत्ति पर लगने वाला कर प्रत्यक्ष होगा, वस्तु और सेवाओं पर लगने वाला अप्रत्यक्ष कर होगा। और सीमा शुल्क वस्तु और सेवाओं पर ही लगता है, जिसे आप कस्टम ड्यूटी कहते हैं, और उत्पाद शुल्क आपका एक्साइज ड्यूटी होता है, वह भी वस्तुओं के उत्पादन पर लगाया जाता है। और सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन बी, दो और चार, ये दोनों ही अप्रत्यक्ष कर में आते हैं। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी मूल्य आधारित कर वैल्यू एडेड टैक्स की विशेषता नहीं है? ध्यान रखिएगा, विशेषता नहीं है पूछा गया है। तो चलिए इसके ऑप्शन पर जाने से पहले थोड़ी सी जानकारी वैल्यू एडेड टैक्स के बारे में देख लेते हैं। वैल्यू एडेड टैक्स एक प्रकार का कर सुधार है, वो एक तरीका है जिसके माध्यम से कर अर्जित किया जाता है और यह तरीका लाया गया क्योंकि करों के क्रमपाती प्रभाव को हटाना था। क्रमपाती प्रभाव के हो जाने से वस्तुओं की कीमत बढ़ी हुई दिखती थी और अनावश्यक तौर पर महंगा हो जाने के कारण लोग वस्तुएं नहीं खरीदते थे। साथ ही साथ इस प्रकार के करों पर हम आसानी से देखते हैं कि कर वंचन या टैक्स इवेशन हो सकता था और अंतिम तौर पर सरकार को कर राजस्व प्राप्त होने में बहुत ही जटिलता या फिर बहुत कम कर राजस्व प्राप्त होता था। इस क्रमपाती प्रभाव से निदान पाने के लिए वैल्यू एडेड टैक्स लाया गया। तो जरा हम समझते हैं कि वैल्यू एडेड टैक्स से पहले की कहानी क्या थी और ये क्रमपाती प्रभाव क्या था। मान लेते हैं कि सरकार ने कहा कि वस्तु और सेवा के बिक्री पर हम 10% का बिक्री कर लगाएंगे या 10% का सेल्स टैक्स होगा। तो जैसे मान लेते हैं कि कोई एक व्यक्ति है एक्स और इस एक्स व्यक्ति के पास में हज़ार रुपये का उत्पाद है। अब यह व्यक्ति जब वाई को बेचेगा तो कितने रुपए पर बेचेगा, जरा हम समझते हैं। सरकार ने कहा है कि वस्तु के बिक्री पर 10% का टैक्स लगेगा। तो 10% का टैक्स अर्थात जब हज़ार रुपये का वस्तु बेचा जाएगा तब सरकार को 100 रुपये यहाँ पर टैक्स में देना होगा। तो मैंने आपको बताया कि वस्तु और सेवाओं पर लगने वाले कर को, भार को शिफ्ट किया जाता है। तो हज़ार रुपये का ये वस्तु जब वाई के पास पहुंचेगा तब एक्स उसे 1100 रुपये पर बेचेगा, क्योंकि उसे ये कर के भार को भी निकालना है। अब यहाँ पर वाई के पास ये वस्तु पहुंच जाती है 1100 रुपये पर। 1100 रुपये को कर विभाजित करें तो हज़ार रुपये का वस्तु था, 100 रुपये का यहाँ पर टैक्स था। अब वाई क्या करेगा, इसमें कुछ वैल्यू एडेड करके आगे ले जाकर यह उपभोक्ता को बेच देगा। तो जरा हम देखते हैं कि मान लेते हैं कि वाई ने पाँच पचास रुपये का मूल्यवर्धन किया, वैल्यू ऐड किया। मूल्यवर्धन अर्थात कुछ भी समझ लीजिए, उस वस्तु को पेंट करके पचास रुपये बढ़ा दिया होगा और ये आपका उत्पाद की कीमत हुई। चलिए अब हम देखें वाई के पास में ये वस्तु अब कितने रुपए की हो गई, तो ये हो गई 1150 रुपए की। इस वस्तु को जब उपभोक्ता को वाई बेचेगा तब 10% का टैक्स सरकार को देना होगा, अर्थात 1115 रुपये सरकार पर टैक्स पर सरकार को टैक्स में मिलेगा। और वाई ये उपभोक्ता को कितने रुपए पर बेचेगा, तो आप इसे जोड़ लीजिए, 1150 रुपये का वो वस्तु हो चुका था और इसमें 115 रुपये का यहाँ पर उसे टैक्स। तो अंतिम तौर पर यह जब आप देखेंगे तो बारह सौ पैंसठ रुपये पर यह वस्तु उपभोक्ता तक पहुंचा है। अब इस तरीके का टैक्स अर्थात ये वैल्यू एडेड टैक्स नहीं है, वैल्यू एडेड टैक्स की पहले की कहानी थी। इस प्रकार के टैक्स पर क्रमपाती प्रभाव हो जाता है। क्रमपाती प्रभाव एक ही वस्तु पर अलग-अलग चरणों पर कई बार टैक्स और कर की राशि पर पुनः टैक्स लग जाने से और राशि का इजाफा हो जाना। जैसे कि अगर इस दूसरे चरण पर हम जाएं और एक एक सौ पंद्रह रुपये को अगर हम तोड़ें तो हमें सौ रुपये, दस रुपये और पाँच रुपये ऐसे अलग से आपको देखने को मिलेगा। अब ये सौ रुपये किस चीज़ का टैक्स था? तो ये सौ रुपये इस हज़ार के, हज़ार रुपये के उत्पाद पर था। मतलब एक बार इस उत्पाद पर टैक्स दे दिया गया है और पुनः सौ रुपये इस उत्पाद पर यहाँ पर वाई के द्वारा दिया गया, अर्थात एक ही वस्तु पर दो बार टैक्स हो गया। यह क्रमपाती प्रभाव है। दूसरा मैंने ये कहा कि कर की राशि पर ही हमें पुनः कर होता हुआ दिखेगा। सौ रुपए के टैक्स पर बना हुआ है ये दस रुपए, अर्थात कुछ यहाँ पर वस्तु नहीं हो रही है दस रुपए की, इस सौ रुपए पर ही दस रुपए का और इजाफा हो गया। इन दोनों ही अर्थात वस्तुओं पर दोबारा टैक्स लग जाना या कर की राशि पर फिर से कर की राशि का इजाफा हो जाना, इन दोनों ही कारणों से वस्तु की जो कीमत है वो बढ़ती हुई दिखेगी। और ये तो हमने मात्र दो स्टेजेस पर देखा है, लेकिन जब आप वास्तविक तौर पर देखें तो किसी एक वस्तु के उत्पादन से लेकर उपभोक्ता के उपभोग तक काफ़ी चरण यहाँ पर देखने को मिलते हैं और हर चरणों पर इसी प्रकार की प्रवृत्ति के कारण हम देखते हैं कि वस्तु की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और अगर मान लीजिए कि यहाँ पर बिल ना बनाया जाए तो इस उपभोक्ता को ये टैक्स की जो राशि है अर्थात लगभग दो सौ पंद्रह रुपये आपको दिख रहा होगा, सरकार को ये नहीं देगा और टैक्स इवेशन होगा। इस चीज़ से निदान पाने के लिए मूल्यवर्धन कर का प्रयोग किया गया, जिसमें यह बताया गया कि मात्र जिस स्टेज पर वैल्यू एडिशन होगा उसी स्टेज पर पुनः सरकार को टैक्स में पैसे दिए जाएंगे और कितना दिया जाएगा तो वस्तुओं पर पुराना नहीं, जितना मूल्यवर्धन हुआ है उसी पर टैक्स दिया जाएगा। तो हर एक चरण पर यह देखा जाएगा कि कितना मूल्यवर्धन हुआ है, उसके बाद जितना मूल्यवर्धन होगा उतना ही सरकार को टैक्स में राशि दी जाएगी। अर्थात इस चरण पर मात्र और मात्र पाँच रुपये सरकार को टैक्स के रूप में मिलेगा, क्योंकि पचास रुपये का मूल्यवर्धन हुआ जिसका दस प्रतिशत हो जाता है पाँच रुपये। चलिए अब हम आते हैं इस कथन, इस क्वेश्चन के सारे कथनों पर। पहला कथन कहता है यह बहुबिंदु लक्ष्य आधारित कर प्रणाली है। बहुबिंदु मल्टीपल पॉइंट टैक्स सिस्टम, तो हमने देखा इसे कि हर एक चरण पर आप इसे देखेंगे, अर्थात ये मल्टीपल पॉइंट टैक्स सिस्टम है ज़रूर। तो पहला कथन तो सही यहाँ पर विशेषता बताता है और क्वेश्चन पर पूछा गया है नहीं, तो आप इसे सही ऑप्शन पर नहीं चुनेंगे। दूसरा, यह उत्पादन वितरण श्रृंखला में लेन देन के हर चरण में हुए मूल्य संवर्धन पर लगाया गया कर है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि हर चरण पर देखा जाएगा और कितने पर टैक्स लगाया जाएगा, जितने में मूल्यवर्धन हुआ, तो यह भी कथन सही हो जाता है और इस क्वेश्चन के आधार पर इसे आप सही ऑप्शन पर नहीं चुनेंगे। जब हम आते हैं हमारे अगले कथन पर, यह वस्तुओं तथा सेवाओं के अंतिम उपभोग पर लगाया गया टैक्स है जिसका वहन अंततः उपभोक्ता को करना पड़ता है। तो अल्टीमेटली जब आप मल्टीपल पॉइंट टैक्सेशन पर जाएंगे तब जो राशि यहाँ पर उपभोक्ता को देनी पड़ेगी वही अंतिम राशि होगी। ध्यान रखिएगा कि ये एक्स और वाई मात्र एक ऐसे पॉइंट होंगे जहां से सरकार को टैक्स जाएगा, लेकिन ये इनके जेब पर वो भार नहीं बनेगा, क्योंकि उपभोक्ता से निकलने के बाद वाई को जितना लायबिलिटी होगी उतना टैक्स दिया जाएगा वाई के द्वारा, और एक्स के द्वारा जितना लायबिलिटी बना उतना एक्स के जरिए जाएगा। लेकिन एक्स और वाई वो दोनों अपनी कर का भार उपभोक्ता की जेब से ही निकालने वाले हैं। इसे हम इनपुट टैक्स क्रेडिट सिस्टम के तौर पर भी समझ सकते हैं और यह भी कथन सही हो जाता है और हमारे इस क्वेश्चन के आधार पर सही ऑप्शन नहीं होगा। अगला कथन कहता है यह मूलभूत रूप से केंद्र सरकार का विषय है और राज्य सरकारों का दायित्व इसे सफलता के साथ लागू करने तक सीमित है। देखिए, ये वैल्यू एडेड टैक्स कोई एक टैक्स नहीं है, ये टैक्स लगाने का, टैक्स अर्जित करने का एक तरीका है। अब इस तरीके से हमने देखा कि कुछ-कुछ करों पर इसका प्रयोग किया जा चुका था। हम यहाँ पर देखते हैं उत्पाद शुल्क पर भी इस प्रकार के कर को लगाया जा। अब बिक्री कर पर देखें तो बिक्री कर पर जो यहाँ पर अधिकार होता है वो राज्य सरकारों का होता है। अब ध्यान रखिएगा कि आप इसे ऐसे कंफ्यूज कर सकते हैं कि जब जीएसटी आया तो जीएसटी ने इन अप्रत्यक्ष करों को अपने अंदर समाहित कर दिया और जीएसटी पर निर्णय लेने का जो अधिकार होगा, जो शक्ति होगी, वो जीएसटी परिषद के पास होगी और राज्य सरकारों की वहाँ पर आपको भूमिका बहुत देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन वहाँ पर केंद्र सरकारों की भी भूमिका देखने को नहीं मिलेगी। जीएसटी परिषद केंद्र सरकार के सदस्यों और राज्य सरकारों के सदस्यों द्वारा संचालित एक परिषद है और वही परिषद क्या करेगी, इन सारे ही जीएसटी संबंधित निर्णयों का फैसला लेगी। तो इसमें केंद्र सरकार का ये विषय नहीं है और राज्य सरकारों का दायित्व, ये कथन आपका इस दिए गए क्वेश्चन पर एकदम सही बैठता है क्योंकि यह वैल्यू एडेड टैक्स को फुलफिल नहीं कर रहा है। जीएसटी के पहले भी अगर आप देखें तो बिक्री कर राज्य सरकार का हिस्सा होता था और उसे वैल्यू एडेड टैक्स से लगाया जा रहा था। तो राज्य सरकारों की यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि कुछ भूमिका बनती है। तो खैर, इन सारे ही चर्चाओं का अगर निष्कर्ष आप देखें तो हमें इस क्वेश्चन पर जो क्वेश्चन पूछा गया है विशेषता नहीं है, तो ऑप्शन डी इसकी विशेषता नहीं है और ये सही ऑप्शन बन जाता है। चलिए इसके बाद हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है राजस्व व्यय में सबसे अधिक अंश किस मद पर दिखता है। देखिए, राजस्व व्यय मैंने आपको बताया कि ऐसे व्यय होंगे जिससे सामान्य रूप से परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं होता, सामान्य रूप से मैंने कहा। अब यहाँ पर जब आप सबसे बड़े अंश को देखें तो वह दिखेगा ब्याज अदायगी, अर्थात सरकार जो पूंजीगत प्राप्ति पर, इस प्राप्ति पर जो ऋण लेते हुए दिखेगी, उस ऋण पर जो सरकार की जेब से राशि निकालती है वो ब्याज अदायगी, वो राजस्व व्यय का हिस्सा बनेगा और इस खर्चे से सरकार परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं कर रही है। बाकी के सारे घटक भी राजस्व व्यय के हिस्से बनते हैं, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है सबसे अधिक अंश और सबसे अधिक अंश ब्याज अदायगी का होता है। ध्यान रखिएगा, इस प्रश्नों की शब्दावली को चेंज करके भी आपके सामने लाया जा सकता है कि गैर योजनागत व्यय सरकार अगर करती है तो सबसे बड़ा अंश किसका होता है, तो उसका भी सही उत्तर आप लेंगे ब्याज अदायगी या इंटरेस्ट पेमेंट।
इस प्रश्न के बाद आते हैं अब हम हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। देखिए, सूची एक पर विभिन्न प्रकार के घाटों के बारे में लिखा हुआ है और सूची दो पर उसकी व्याख्या है। तो चलिए हम सबसे पहले तो यही समझ लेते हैं कि घाटा शब्द किसे इंगित करता है। जब सरकार के व्यय ज़्यादा हो जाएं सरकार की आय से, ऐसी स्थिति को हम घाटा की स्थिति कहेंगे। जब यह स्थिति विपरीत हो जाती है तो ऐसी स्थिति को हम अधिक की स्थिति कहेंगे। तो इस प्रकार से इस घाटे के आधार पर हम कई प्रकार के महत्वपूर्ण घाटे देखते हैं और यह घाटे एक प्रकार के सरकार की राजकोषीय नीति की रिपोर्ट कार्ड के तौर पर भी देखा जाता है। इन घाटों के माध्यम से ही हम ये आकलन कर पाते हैं कि सरकार की राजकोषीय नीति की गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों ही प्रवृत्तियां कितने अच्छे तरीके से संचालित की गई है। सबसे पहले अगर हम देखें तो राजस्व घाटा, राजस्व घाटा या रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, तो नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे कि राजस्व व्यय जब राजस्व प्राप्ति से अधिक अधिक हो जाए तो इस स्थिति को हम राजस्व घाटा की स्थिति कहेंगे। राजस्व घाटा आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि राजस्व व्यय उस प्रकार का व्यय था जो परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं कर रहा था और राजस्व प्राप्ति वो प्राप्ति थी जो सरकार की आय के मुख्य स्रोत अर्थात करों को सम्मिलित की हुई थी। तो राजस्व घाटा की स्थिति अगर आप इसे शब्दों में व्याख्यात करें तो राजस्व घाटा क्या होगा कि जब सरकार की आय का प्रमुख स्रोत जिसमें कर सम्मिलित है सरकार के उन खर्चों को पूर्ण करने में भी सक्षम ना हो जिससे सामान्य तौर पर परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं होता, ऐसी स्थिति को हम राजस्व घाटा कहते हैं। यह राजस्व घाटा हमें एक अच्छे संकेत नहीं देता, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा कि कंजप्शन या उपभोग मूलक या परिसंपत्तियों निर्माण करने वाले खर्चे हम पूर्ण नहीं कर पा रहे हैं हमें हमारे मेजर सोर्स ऑफ इनकम से। फिर हम आते हैं एक दूसरे प्रकार के घाटे पर, और वह घाटा है राजकोषीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट। ये क्या होता है? जब कुल व्यय ज़्यादा हो जाए सरकार की कुल प्राप्ति से, ध्यान रखिएगा यहाँ पर कुल प्राप्ति जिसमें ऋण सम्मिलित नहीं हो, टोटल रिसिप्ट, लेकिन इसमें ऋण सम्मिलित ना हो एक्सेप्ट लायबिलिटी, या फिर आप इसे कह सकते हैं टोटल या फिर नॉन डेट क्रिएटिंग रिसिप्ट या नॉन लायबिलिटी क्रिएटिंग रिसिप्ट। और टोटल रिसिप्ट में अगर हम आए तो राजस्व प्राप्ति तो पूरा ही होगा और पूंजीगत प्राप्ति भी होगा, लेकिन इसमें ऋण वाली राशि शामिल नहीं होगी, सिर्फ वही राशि शामिल होगी जो ऋण के अलावा अर्जित की गई हो, उदाहरण के तौर पर विनिवेश के द्वारा या फिर संपत्ति को बेचकर। तो जब आप इस तरीके से जाएं तो ये राजकोषीय घाटा कौन सी रिपोर्ट कार्ड है? यह वह रिपोर्ट कार्ड है जहां पर आप देखकर यह आकलन कर सकते हैं कि सरकार के कुल व्यय को पूर्ण करने के लिए सरकार की ऐसी राशि जिसमें उधार सम्मिलित नहीं है वह कितना कम पड़ गई। कम पड़ी हुई राशि आपको यहाँ पर दर्शाई जाएगी और एक्चुअल में यह जो आपके सामने में राशि आएगी यह राशि बताएगा कि सरकार को अपने कुल व्यय को पूर्ण करने के लिए कितनी अन्य देयताओं का सृजन करना पड़ेगा हिनात प्रबंधन के द्वारा, डेफिसिट फाइनेंसिंग के द्वारा।
अब ये हिनात प्रबंधन के द्वारा, या फिर आप इसे कह सकते हैं कि राजकोषीय घाटा ही बताता है कि सरकार के ऊपर कितनी लायबिलिटी या कितनी देयताओं का सृजन होगा, उसमें उधार सम्मिलित है। ध्यान रखिएगा, राजकोषीय घाटा, यह अगर आपको कह दे कि राजकोषीय घाटा उधारियों को दर्शाता है तो यह पूर्ण रूप से सत्य कथन नहीं होगा। सत्य कथन होगा राजकोषीय घाटा देयता वाली राशि को दर्शाएगा, जिसमें उधार एक मुख्य कारक के तौर पर सम्मिलित होता हुआ दिखेगा। चलिए अब हम आते हैं एक तीसरे प्रकार के घाटे पर। यह घाटा है प्राथमिक घाटा या फिर प्राइमरी डेफिसिट। प्राथमिक घाटा अगर आप देखें तो प्राथमिक घाटा कहता है कि राजकोषीय घाटा या फिस्कल डेफिसिट से हमने जब ब्याज वाली राशि को हटा दिया तब हमें प्राथमिक घाटा दिखेगा। अर्थात जैसा मैंने आपको बताया कि राजकोषीय घाटा यह बताएगा कि सरकार को कितनी और लायबिलिटी क्रिएट करनी है, और उसमें से जब आप ब्याज, तो देखिए उधार लेना बुरी बात नहीं है। अगर आप यहाँ पर देखें लायबिलिटी वाली राशि, ये बुरी बात नहीं है। बुरा तब हो जाता है जब ये ली हुई राशि का हम ऐसा इस्तेमाल करने लगे जिससे हम कोई लाभ अर्जित ना करेंगे। जब अर्जित, जब हम लाभ ही अर्जित नहीं करेंगे तो ना तो हम लाभ कमा पाएंगे और ना तो ये लिए गए उधार के हम ब्याज और मूलधन को हम लौटा पाएंगे। प्राथमिक घाटा इसी चीज़ को दर्शाता है। प्राथमिक घाटा कहता है कि जितना आपने उधार पर राशि लिया है उसमें से कितने हिस्से का आपने ब्याज भुगतान कर दिया, अर्थात ब्याज में ली गई, अर्थात उधार में ली गई राशि का कितना राशि उधार को पटाने पर ही चला गया, क्योंकि प्राथमिक घाटा पर बची हुई राशि आपको बताएगी कि इन राशियों का अब परिसंपत्ति निर्माण पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए इस जानकारी के आधार पर अगर हम जाएं तो हमें सही ऑप्शन दिखता है ऑप्शन ए, राजकोषीय घाटा का तीन, ऋणदानों को घटाकर कुल प्राप्तियों की तुलना पर कुल व्यय की अधिकता। बजटीय घाटा कहता है कि जब आपने उधार भी सम्मिलित कर लिया, अर्थात कुल प्राप्ति या कुल आय सब देख लिया, तो बजटीय घाटा हो जाएगा। राजस्व घाटा दूसरे यहाँ पर कथन को सही कहता है और प्राथमिक घाटा चौथे, और सही ऑप्शन मिलता है हमें ऑप्शन ए। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है राजस्व घाटे की अपेक्षा राजकोषीय घाटा सदैव रहेगा तो अधिक, क्योंकि राजस्व घाटे में सिर्फ राजस्व खाते की बात हो रही थी, लेकिन राजकोषीय घाटे पर आप देख रहे होंगे कि आपको कुल व्यय और कुल प्राप्तियों पर बात होते हुए दिखेगी। अगला प्रश्न कहता है हिनात प्रबंधन से मुद्रास्फीति होती है। हिनात प्रबंधन अर्थात डेफिसिट फाइनेंसिंग, ये वही आपको जब राजकोषीय घाटा आपने देख लिया कि जो भी राशि आपको प्राप्त हुई, उदाहरण के तौर पर मान लीजिए सात लाख करोड़, अब ये सात लाख करोड़ रुपए लाएंगे कैसे? उधारी के तौर पर ला सकते हैं, पोस्ट ऑफिस से पैसे ले सकते हैं, तो ये सारे ही प्रबंधनों को, या फिर मुद्रा का निर्गमन भी किया जा सकता है, प्रिंटिंग ऑफ मनी भी किया जा सकता है। इन सारे ही अलग-अलग तरीके को ही डेफिसिट फाइनेंसिंग या हिनात प्रबंधन कहते हैं। कारण कहता है इससे मुद्रा की आपूर्ति वस्तुएं सेवाओं की तुलना में अधिक हो जाती है। तो जरा हम समझते हैं, हमने ये देखा कि सरकार के कुल व्यय टोटल एक्सपेंडिचर जब ज़्यादा हो जाए नॉन डेप्ट क्रिएटिंग रिसिप्ट या फिर non liability creating receipt, liability वाली इनकम ना हो, तो आप इस टोटल एक्सपेंडिचर पर आपने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, राजस्व व्यय और कैपिटल एक्सपेंडिचर दोनों ही व्यय को सम्मिलित किया है। लेकिन जब आप इस पर पहुंचे तो राजस्व प्राप्ति तो आपने सम्मिलित कर लिया है, लेकिन यहाँ पर पूंजीगत प्राप्ति में सिर्फ आपने विनिवेश या संपत्तियों की बिकवाली वाली प्राप्त आपने राशि आपने सम्मिलित की है। अब अगर आप देखें तो सरकार को यह जो प्राप्ति हुई है ये कहाँ से हुई होगी? सरकार को प्राप्ति हुई होगी लोगों की आय से, नागरिकों की आय से या निवासियों की आय से आप कह सकते हैं। नागरिकों की आय से यह प्राप्ति सरकार को होगी क्योंकि इसमें कर शामिल है, आपके सारे घटक लोगों की आय से होंगे। लोगों की आय कैसे बनी हुई होगी? जब लोगों के पास में रोजगार होगा। और रोजगार कब होगा? जब हम देखें कि वस्तुओं का उत्पादन होगा, प्रोडक्शन होगा। आप इसे विशियस साइकिल और वर्चुअल साइकिल वाले फ्लो चार्ट में जाकर भी समझ सकते हैं। अर्थात देश की जीडीपी या देश में जितने वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हुआ है, उन उत्पादन के आधार पर जो सरकार को आय प्राप्त होगी उन सारे ही आय को आपने यहाँ पर रख लिया है। अब उसके बाद जब आपको राशि यहाँ पर फिस्कल डेफिसिट पर देखने को मिली, मान लीजिए सात लाख करोड़, अर्थात ये वह राशि होगी जो सरकार लाकर देश में फैला देगी, उसका प्रवाह बना देगी। लेकिन ये राशि जब बना रही है तब उत्पादन वस्तुएं नहीं हुए, वस्तुओं का उत्पादन नहीं हुआ है। तो आप ये देखिए कि जब जितने वस्तुओं का उत्पादन हुआ था उसके आधार पर जो आय प्राप्त होनी थी वो हो चुकी। अब ये जो आय सरकार लायबिलिटी या उधार लेकर ले आएगी, यह वस्तु और सेवा तो जो है वो जितनी थी वो उतनी ही है, लेकिन राशि यहाँ पर बढ़ गई। मतलब कि जितने वस्तु और सेवाओं की मात्रा थी वह समान थी, लेकिन मुद्रा की आपूर्ति बढ़ गई। तो जब मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाएगी और उत्पादन आपका समान होगा, कांस्टेंट होगा, तो बहुत सारी मुद्रा कम वस्तुओं के पीछे भागेगी, और जब वह भागेगी तो वस्तुओं की कीमत बढ़ेगी और मुद्रा की क्रय शक्ति गिरेगी, जिसे आप कहते हैं मुद्रास्फीति। और इन दोनों ही आधार पर हमें सही उत्तर मिलता है ऑप्शन ए। ए तथा आर दोनों ही सही है और आर एक ही सही व्याख्या भी है। तो इस प्रकार से हमारा यह प्रश्न भी समाप्त होता है। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर, राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम भारतवर्ष में कब पारित किया गया था? देखिए ये क्या है, इसे आप इंग्लिश में एफआरबीएम एक्ट भी कहते हैं, fiscal responsibility and budget management act. ये एक्ट 2003 पर लाया गया था। जैसा कि अभी आपने देखा कि जब आप फिस्कल डेफिसिट देखेंगे तो मुद्रास्फीति होगी, तो जब बहुत ज़्यादा राजकोषीय घाटा बढ़ता हुआ दिखेगा तो मुद्रास्फीति भी अपने हेल्दी वाले रेट से बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और देश में मुद्रास्फीति के कारण बहुत सारे नकारात्मक प्रभाव भी होते हुए दिखेंगे। अब यह राजकोषीय नीति बनाई जाती है सरकार के द्वारा, लेकिन अगर यह गड़बड़ हो जाए तो इससे प्रभावित हो जाएगा पूरा का पूरा देश। इसलिए सरकार को अधिनियम के आधार पर बांधा गया कि कुछ लिमिट तक ही आप यह घाटे आप बनाकर रखेंगे, नहीं तो देश आपके कारण, आपके खराब निर्णयों के कारण भुगतेगा। तो इसी लिमिट, इसी कानून को हम कहते हैं fiscal responsibility and budget management act, और यह पारित किया गया था सन 2003 में, और सही ऑप्शन मिल जाता है हमें ऑप्शन डी। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। प्रश्न कहता है, साल दर साल लगातार घाटे का बजट रहा है, घाटे को कम करने के लिए सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी कार्रवाई की जा सकती है? यहाँ पर चार कार्रवाई हैं और कार्रवाइयों को आपको देखकर ये समझना है कि कौन सी कार्रवाई उपयुक्त होगी घाटों को कम करने के लिए। तो जैसा कि हमने कहा कि डेफिसिट्स या घाटे क्या होंगे कि जब एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो जाएगा रिसिट से या फिर प्राप्तियों से, तो आप देखते हैं कि यहाँ पर अलग-अलग कौन से हैं। घाटों को अगर आपने कम करना चाहा, अगर आप घाटे कम करना चाहते हैं तो इसके लिए आप क्या-क्या तरीके अपना सकते हैं कि जो यह व्यय है इस व्यय को कम कर दिया जाए, या फिर यह जो आय है या जो प्राप्ति है इनको बढ़ाया जाए। जब आय और व्यय के बीच का अंतर कम होगा, या फिर आप कह दें कि व्यय कम होगा और आय बढ़ेगी, तो इनके बीच का अंतर जिसे आप डेफिसिट कह रहे हैं वह भी गिरेगा। या फिर ये दोनों किया जा सकता है, या तो किसी एक चीज़ को भी आप पकड़कर आगे बढ़ सकते हैं। चलिए तो अब हम देखें अगर पहले कथन का राजस्व व्यय को घटाना, देखिए यहाँ पर व्यय को घटाना बात की जा रही है कब, जब घाटों को कम करना है, तो ये कथन एकदम सही हो जाएगा कि राजस्व व्यय को घटाकर हम इस डेफिसिट्स को भी कम कर सकते हैं। दूसरा अगर कार्रवाई देखें, नवीन कल्याणकारी योजनाओं को प्रारंभ करना। देखिए योजनाओं को अगर आप प्रारंभ करेंगे तो खर्च बढ़ेंगे, खर्च बढ़ेंगे तो आपको क्या चाहिए घाटों को कम करने के लिए, व्यय को कम करना है, व्यय को बढ़ाना नहीं है। तो दूसरा कथन सही कार्रवाई नहीं होगी। तीसरा कथन, सब्सिडी को युक्ति संगत बनाना। युक्ति संगत बनाना अर्थात क्या होगा कि जब आप बज सब्सिडी को देखते हैं तो सब्सिडी की एक बहुत ही, बहुत ही लंबे समय से चली आ रही समस्या है, वह है तार्किक ना हो जाना या रिसाव होना। तार्किक ना हो जाने का अर्थ यह है कि सब्सिडी अगर आप देखें तो जिसे आवश्यकता हो उसी तक ये सब्सिडी की राशि पहुंचनी चाहिए, लेकिन तार्किक नहीं है, जिसे इसकी ज़रूरत नहीं है वहाँ तक भी राशि ये पहुँचते रहती है। और साथ ही साथ रिसर्व, रिसाव या लीकेजेस के प्रॉब्लम आप देखते हैं कि जब सब्सिडी हितग्राहियों तक पहुंचाई जाती है तो भ्रष्टाचार के माध्यम से अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग चरणों पर सब्सिडी की राशि खींच ली जाती है। हालांकि बहुत हद तक इसे कम किया जा चुका है प्रत्यक्ष लाभ अंतरण या डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जैसे योजनाओं के तहत पर, जहां पर राशि प्रत्यक्ष तौर पर हितग्राहियों के खाते तक पहुंचाई जा रही है।
तो सब्सिडी को अगर युक्ति संगत आप करेंगे तो आपके उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आप कम राशि पर ही आप सब्सिडी को यहाँ पर परिपूर्ण कर पाएंगे। और इस प्रकार से तीसरा कथन भी, क्योंकि ये व्यय को युक्ति संगत कर रहा है, कम करने में सहायता देगा, इसलिए यह कथन भी सही कार्रवाई के तौर पर आता है। चौथा कथन कहता है आयात शुल्क को कम करना। देखिए, हमें आय बढ़ाना है, आय कम नहीं करना है आय, लेकिन चौथा कथन कहता है शुल्क को कम करना, अर्थात आय कम हो जाएगी, तो इसलिए यह कथन भी गलत कार्रवाई के तौर पर आप देख सकते हैं। तो सही कार्रवाई हमें सिर्फ दो कार्रवाई देखने को मिल रही है, एक राजस्व व्यय को घटाना और तीसरा सब्सिडी को युक्ति संगत करना, और सही ऑप्शन के तौर पर मिलता है हमें ऑप्शन सी। तो इस प्रकार से इस प्रश्न के बाद अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अब कुछ प्रश्न हम डायनेमिक अप्रोच के साथ देखते हैं। इकोनॉमी पर जैसा मैंने कहा कि स्टैटिक और डायनेमिक दोनों ही अप्रोच होना चाहिए, अर्थात कुछ मूलभूत अवधारणाओं के बाद में अभी वर्तमान में इससे संबंधित कौन से आंकड़े हैं, क्या इसकी प्रवृत्तियां हैं, क्या ट्रेंड है, इससे आधारित भी प्रश्न CGPSC सामान्य रूप से पूछता है। तो चलिए प्रश्न देखते हैं। 2019-20 बजटरी एस्टिमेट, बजटी अनुमान में राजस्व घाटा अनुमानित है, तो यह 19-20 का जो आपका बजट है उस पर कितना अनुमानित किया गया है, तो सही उत्तर है 2.3% जीडीपी का, और यह होता है ऑप्शन बी। देखिए, घाटों को जब भी आप देखें तो वह जीडीपी के अनुपात पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जीडीपी सरकार की आय को परिलक्षित करेगी और जब भी उधार लिया जाएगा तो वह आय के आधार पर लिया जाता है। घाटे एक प्रकार के आप देख सकते हैं कि घाटे पर आपने देखा कि सरकार को यह राशि उधार पर लानी होगी, तो उधार जब भी लिया जाएगा अपने आय के आधार पर लिया जाता है और आय इनडायरेक्टली रिप्रेजेंट करता है जीडीपी के द्वारा। अगर हम दूसरे प्रश्न पर जाएं, 2019-20 बजटरी एस्टिमेट में राजकोषीय घाटा अनुमानित है, तो सही उत्तर हो जाता है 3.3% जीडीपी का। ध्यान रखिएगा कि अभी वर्तमान पर आप जब एफआरबीएम एक्ट पढ़ें तब एनके सिंह समिति या एफआरबीएम पैनल भी साथ में पढ़ें। यह समिति ने कुछ अनुशंसाएं दी हैं जिसके आधार पर 2022-23 तक सारे घाटों को कुछ एक सीमित दर तक लाकर रोकना है और वह दर को आप प्रतिवर्ष कुछ दरों तक ला लाकर टुकड़ों टुकड़ों पर उसे पूरा किया जाना, ऐसा समिति ने अनुशंसित किया है। अब हम आते हैं हमारे अगले और अंतिम प्रश्न पर। यह कहता है 2019-20 बजटरी एस्टिमेट में कुल व्ययों का अवरोही क्रम चुने, तो यहाँ पर सबसे सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन डी, करों एवं शुल्कों में राज्यों का हिस्सा, ब्याज अदायगी, केंद्रीय क्षेत्र की योजना और रक्षा सब्सिडी। देखिए, अगर आप देखें तो इनमें सारे ही ये जो मद हैं ये राजस्व व्यय के हिस्से होते हैं और राजस्व व्यय पर किया गया व्यय लगभग अगर आप देखें तो अगर 24 या 20 लाख करोड़ बनता है तो पूंजीगत पर यह मात्र 3-4 लाख करोड़ रुपए बनता है। पूंजीगत व्यय हमेशा राजस्व व्यय से कम होता है भारत के परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि राजस्व व्यय वह व्यय होता है जिसके माध्यम से सरकार अपने उद्देश्यों की पूर्ति करती है। हालांकि इससे बहुत ज़्यादा उत्पादन नहीं होता, लेकिन सरकार के उद्देश्यों की पूर्ति अर्थात समाज कल्याणकारी योजनाओं की पूर्ति राजस्व व्यय के माध्यम से किया जाता है। तो इस प्रकार से हमारा यह वीडियो भी समाप्त होता है। इंडियन इकोनॉमी के अन्य इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर क्वेश्चन हम आगे वीडियोस पर लाते रहेंगे। ऐसी आशा है कि इस वीडियो से आपको लाभ मिला होगा। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।